भारत गौराव अचारे श्री पुलक सागर जी गुरुदेव के प्रवचन और लेटेश्ट धार्मित भजन वे कारेकरम निशूल को देखने वे सुनने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल जीन चरण मीडिया को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पर क्लिक जरूर करें याद रहेगा भूल जाओ एक एक आइटम बताना तो सोचना पड़ेगा कि आप क्या खाया था फिर सोचेगा रोटी घाई थी पराटा पता नहीं क्या खाया था चार दिन पहले कब भूल जाते हो क्यों भूलते हैं सबकी बज़े अलग-अलग हो शक्ति है हम किसी और बज़े से बूलते हैं वो किसी और बज़े से बूलता है क्यों बूलते हैं कित्ता तो याद रखो कि हम भूलते क्यों है कि ये भी भूल गए ये भी भूल गए कि हम भूलते क्यों है क्यों बूल जाते हैं कि अज़को आखम कि अभी ज्यादा दिन नहीं हुए, पाच्छे दिन हुए, ज्या बताया था? बड़ा जोर डालना पड़ेगा, क्या बताया था? एक दो बाते ही मुश्किल से बता पाओगे, इसा क्या होता है? दिमाग में? पहले दिन सफल था और खुशी पर चर्चावी थे और भूलता है आदमी इसलिए कि उस महत्वा देता नहीं, ज्यादा इंपोर्टन जिसको देना है वो ध्यान में रखता है और जो महत्वा पूर्ण नहीं है तो इसलिए भूल जाता है बहुत बड़ी और कोई बता सकता है अपना सोच, बिचार किसी को आ रहा हूँ? कम सोच इसकी वज़े से भूल जाती है नहीं, यह थोड़ा ज्यादा अच्छा नहीं लगा, और कोई बताईए हाँ, बोलो, माइक का लिए, माइक लिए जिसमें खुशी ज्यादा रहती है ना, वो ध्यान मेरता है खुशी? हमने तो यह सुना है कि खुशी नहीं, कोई यदि गाली दे तो जिंदगी भर याद रहती है और कोई प्रसंसा करे तो हम भूल जाते हैं तो गाली में खुशी मिली के आपको? किसी ने अफमान किया तो जीवन भर याद रहता है तो उसमें अपमान में कोई सी खुशी मिल रही थी अपने के? जो मन में पक्का बैठता है, वो बुरा हो या अच्छा हो वो ध्यान में रहता है वो याद में रहता है, बाकी सब बूल जाते है पक्का बैठता है यानि? कोई incidence हो, कोई ऐसा नहीं, पक्का बैठने का मतलब क्या है? बोई होगे है न, ध्यान कहाए किसी राइटर ने किसी भी चीज को कम से कम दस हजार वार दोहराओ तो वो हमारी मेमोरी बन जाती है खाना कित्ती वार खा चुके है अपन? पैदा हुए जब से घबराओ नहीं कि दस हजार तो यार बहुत ज़्यादा होते हैं दस हजार से ज़्यादा वार तो अपन पानी पी चुके हैं कि 10,000 से जादा वार अपन भोजन कर चुके हैं दस अजार से जादा वार अपन नीद ले चुके हैं ले चुके ना तो दस अजार वार आप उसको दोहराईए तो दुनिया की कोई भी ताकत आपकी उस मैमोरी को डेलिट नहीं कर पाएगा समझ में आ रहा है तो उसको बोलिए जैसे अपन कई लोग भक्तामर पढ़ते हैं तो याद हो जाते हैं काम भी करते रहते और पाठ भी चलता रहता है भूलते हो क्या चलो भक्तामर तो छोड़ो इस अब सेट लोग बैठे हैं यदि मंदिर में माला फेरते हैं और कोई बाज नहीं लग रहा है माला फेरने बड़ा डिस्टर्ब होता है कोई जोर से पूजा कर रहा है कोई जोर से स्वाध्याय कर रहा है कोई बात कर रहा है तो अपना ध्यान माला में जाता है या वहां जाता है डिस्टर्ब होता है ना बहां जाता है क्यों बोले आज मंदिर मन नही वो ली बाड़ा शोर था लेकिन यहां शोर है वहां मन नहीं लगेगा लेकिन जब कर दुकान में कस्टमर आपको नोट देता है जो क्दुकान में साइलेंट होता है कि शोर होता है फिर नोट कम होते हैं गिनने क्यों है कितनी भी बड़ी भीड हो कितनी सब्जी मंडी में भी खड़े हो हर चीज में गलती हो जाएगी लेकिन नोट गिनने में गलती क्यों नहीं हो रही है और माला में डिस्टर्ब क्यों हो रहा है क्यों ऐसा क्यों माला में क्यों मन नहीं लगता माला में डिस्टर्बेंस क्यों होता है नोट गिनने में क्यों नहीं होता है क्या क्या चंदुलाल माइक दो क्यों है वो फोटु कि जाना खड़ा हो यह भी फूल चंद से कम नहीं है उसका वहलूक कम होती है वहलूक कम होती है पैसे को ज्यादा महत्व देते है हम लोग क्योंकि माला फिरते तो ऐसे सब चले जाते हैं क्या मतलब फाल तो नियम दे दिया फिर लिया कुछ होता होता तो है नहीं है देखो यानि सब बातों से यह निरिणाय हुआ कि जो चीज हम महत्पून समझते हैं समझे में जिसको हम इंपॉर्टेंट देते हैं वो कभी नहीं भूलते हैं और जिसको महत्पून नहीं देते हैं उसे हम जिसे उधारण आपने एक्जाम दियोंगे परिक्षा दियोंगी यह ना सबके बातों से यही तो डिसीजन आया है तो उधारण के शरूप आपने एक्जाम दिया आपको रॉल नंबर दिये जाते थे पहले अब क्या होता नहीं मालू रॉल नंबर तो होता है है न रोल नमबर होता है कि आपका रोल नमबर ये है तो वो रोल नमबर एक्जाम के बाद याद रहता है क्या यदि मैं पूछूं कि आपका टेंथ में रोल नमबर क्या था याद रहता है क्या क्यों नहीं रहता कि हमारे लिए वो अनुपियोगी हो गया अब क्या चरूबत उसकी याद रखने की तो इसका मतलब है कि आदमी भूलता सुभाव से नहीं है समझी मेरा जो मेमोरी बोलते हैं अपनी लाउस होती नहीं है एक आदत नहीं है कि हम भूल गई एक आदत बन गई कोई आदत नहीं है ध्यान रखना ये भूलना और याद रखना ये दो दोनों चीजें हमारी मानसिक्ता पर डिपेंड है किस पर डिपेंड हमारी मेंटिलिटी क्या है समझ में आ रहा ये कोई रोग नहीं है ये कोई बीमारी नहीं है कि मुझे मन नहीं लगता मैं भूल जाता हूँ मैं पढ़ाई में भूल जाता हूँ मैं काम करना भूल जाता हूँ जो आप कल पढ़ा रहे हैं मैं आज भूल जाता हूँ ये कोई एक प्रकार की आदत नहीं है कि भूलना ही हमारी आदत है ये हमारी मानसिक्ता पर depend करता है कि हम किसे याद रखना चायते हैं और किसे भूलना चायते हैं तो जो उपयोगी है उसे हम याद रखते हैं जो अनुपयोगी है उसे हम भूल जाते हैं अब आपको यह देखना है कि मेरे जीवन में उपयोगी चीजें क्या है किसी का गुसा याद रखना इतना important है महत पूर्ण है किसी की गाली याद रखना इतनी महत पूर्ण है बोलो फिर क्यों याद रखते हूं अपने अपनी याद, आदत नहीं है यह हमने उसकी गाली को महत दिया है इसलिए याद अभी तुम लोगों ने बताये ना कि जिसको हम महत पूर्ण समझेंगे important समझेंगे बो याद रहेगा अब आपको अच्छी वाते याद रहती है या बुरी वाते ज़्याद रहती है बोलिये क्यों रहती है बुरी वाते याद क्योंकि मैं है बुरा हूं ने उसकी वातों को याद रखा याद आप उस गलत बातों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं अच्छी बातों पर ध्यान नहीं देते इसलिए अपने आप से कहना पूरी ताकत और इमानदारी से I am bad man कह सकते या नहीं भूलो कहोगे तो good man बनोगे नहीं तो क्या होगा कि हम इस कमजूरी को भी अपनी अच्छा ही समझेंगे समझ में आ रहा है इस गलत बात को भी अपन गलत बिचार रखते हैं गलत बातें याद रखते हैं उसके बाद भी यदि कोई आपको खराब बोल दे तो बुरा लगता है या नहीं लगता है बोलो लगता है ना बुरा वो बुरा क्यों लगता है जबकि सामने वाला सच बोल रहा है सच बोल रहा है कि गलत बोल रहा है सही बोल रहा है अब बुरा क्यों लग रहा है क्योंकि मैं अच्छा होना नहीं चाहता हूँ इस जो दुफैर को मैंने किलास में पढ़ाई है उसका मूल उद्देश एक ही था कि मुझे कशायों से मुक्त होना है और अच्छा आदमी बनना है समझे में आ रहा अच्छा आदमी स्वयम से बनना या दूसरा कोई बनाएगा कि सामने वाला अच्छा होगा तो मैं अच्छा होँगा यदि सामने वाला बुरा है तो मैं उसके साथ बुरा होना चाहिए मुझे या अच्छा होना चाहिए चाहिए तो छोड़ो हम अच्छे बनते हैं उस समय अब बुरे बनते हैं इसलिए आज आपको एक सूत्र याद रखना है कि मैं मेमोरी मेरी कभी खत्म नहीं होती है दिमाग तो हमेसे ही सही हुआ करता है लेकिन जिस चीज को हम महत्त देते हैं वो हमारी मेमोरी में रहता है और जिसको महत्त नहीं देते वो डिलिक्ट हो जाया करता है अब देखना ये है कि हम किन चीजों को महत्त देते हैं बुरी चीजों को या अच्छी चीजों को यह अपने को सोचना है यदि अच्छी चीजों को देंगे तो हमारे दिमाग में अच्छी चीजें रहेंगी बुरी चीजों को महत्त द उसने ऐसा गुशे में, इतना गंदा बोला, इतना मेरा अपमान कर दिया, अब तो मेरा बोलने कही मन नहीं कर रहा है, आप जितना अपमान सोच रहे हैं, तना हुआ है क्या? बोलिये हमारी बेजिती कर दी हमारी इंसल्ट हो गई हमारा तो साभीमान मिटा दिया हमारा तो सम्मान खत्म कर यह आप सोच रहे हैं इतना हुआ है भुलिये है हुआ है इतना कि आप सो चार लोगों को तो पता ही नहीं है लेकिन दिमाग क्या सोच रहा है चार लोगों मेरी इज्जत खराब जबकि चार लोगों ने आपकी उस घटना को ध्यान से देखा ही नहीं है लेकिन हमने दिमाग में क्या बना लिया हमारी इज्जत कतम होंगे हमारी बेज्जिती कर दी सही में होता है या नहीं है दोलिये तो अब वो बाते दिमाग में रहेंगी या नहीं रहेंगी अब वो बाते दिमाग में रहेंगी तो कशाय पैदा होगी या नहीं होगी होगी न तो आप अपने मन से अपना संसार नहीं बना रहे हैं मालो किसी ने आपको कुछ बूला और आपने भी उसको पलट के जवाब दे दिया चलो आप गुस्से में तुमने बोला, सामने बाले में बोला अब दूसरा पाइंट पे ध्यान देना पहला तो हो गया कि किसे महत तो दे रहे हैं जिसे महत तो दोगे वो हमेशा याद रहेगा और जिसे महत तो नहीं दोगे वो भूल जाओगे अब किन चीज़ जीवन को सुखी बनाना है, आनंद बनाना है किन चीज़ों को महत तो देना है और किन चीजों को महत्व नहीं देना है ये decision आपको लेना है दूसरी बात मालो सामने वाले ने आपके सामने बहुत गुसा किया और आपने भी किया अब आप जीत गए उससे गुसे में उसको मार पेट के कैसे भी सांध कर दिया अब आप है सोचिए कि आपकी इस जीत से क्या आपको रामनात कोविंद भारत रतन का एवार देगा बोलो समाज में एक आदर्स पुरुषकार मिलेगा फूल माला डलेगी बोलो स्वागत होगा अरे मैं जीत गया ध्यान रखिये यदि ये दिमाख में ले आओ कि यदि मैं सामने वाले से जीत भी गया तो मैंने कौन सा बहुत बड़ा काम कर लिया और यदि मैं हार गया तो मेरा क्या चला गया विचार करिए कशायों से मुक्त होना है हम ध्यान रखना दूसरा सूत्र जो मैं दे रहा हूँ आपको कि छोटी जीत को बड़ी सफलता मत समझो समझे में आ रहा छोटी मोटी जीत है इनको जीत करके तुम्हें कौन सी बहुत बड़ी सफलता मिल गई कौन सा बहुत बड़ा एवार्ट तुम को प्राप्थ होगा तुम अपनी दिवरानी से जीत गई जिठानी से जीत गई, सास से जीत गई, भाई से जीत गई, क्या मिलेगा बोलो, लडाई भी कोई जमीन जा जात की हो, तो भी चल जाए बिचारों की लडाई है, समझ में आ रहा, बिचारों थोड़ा सा मन के खिलाब बोल दिया आप गरम हो गया, सामने वाला गरम हो गया, आप जीत गई मान लो, फिर क्या मिलेगा समाज में बड़ा सम्मान होगा, परिशन पर में माला डलेगी, जलूश निकलेगा, वो ले क्या हो, वो ले जिठानी से जीत गई है इसकी आरती उतारो, इसको फूल माला पहनाओ, इसको प्रमान पत्र दो, सम्मान पत्र मिलेगा तो उस लड़ाई को इत्ता महात्पून क्यों बना रहे थे सोचे जब कुछ नहीं मिलना है, तो उस जीत से तुमें मिल क्या रहा है थोड़ी देर की, यह मान सिखता है है ध्यान रखना, यह ना आदत है, ना हमारा सुभाव है यह mentality है, समझ में आ रहा है, यदि आप उस समय यह विचार ले आओ, कि सामने वाला गुसा कर रहा है मुझे गाली दे रहा है, मिरा अकुमान कर रहा है, चलो बदले में मैं इसको कुछ करवी दूँ तो मेरा कौन सा बहुत बड़ा सम्मान हो जाएगा ऐसी ही सोच, पारसनात कमट के सामने लगा रहे थे यदि वो चाहेते तो उटको, दो लगाते कमट को तो एक तरफ बैठ जाता लेकिन उन्होंने कहा, इसको जीतने से मुझे मिलेगा क्या और यदि मैंने इसकी जगए अपने मानशिकता को जीत लिया तो मुझे मोक्ष की प्राप्ती होगी, कल्यान की प्राप्ती मोक्ष माने क्या, आप काओगे हमें मोक्ष तो होना ने मोक्ष माने आनंद, जब आप यह सोच लेंगे कि उसकी जीत से मुझे क्या मिलेगा कर लेने दोसको, आपको करेंट में आनंद प्राप्त होगा समझ में आ रहा, आपको खुशी मिलेगी, आप कशायों से मुक्त होने लगेंगे तो छोटी जीत को बड़ी शफलता मत समझेए और हम सारी जिंदगी छोटी जीत को बड़ी सफलता समझते हैं पिर जाके बताएं, अरे मैंने भी ऐसा जवाब दिया, मुँ तोड़ जवाब दिया कोई उत्तर नहीं बना उससे, अरे तो क्या हो रहा इससे, उत्तर बन भी जाता तो जिससे बता रहा है वो कौन सा तुम्हें माला पेनाता नई बना तो वो कौन सा तुम पे हसरा है ध्यान रखना इस सारी चीजें हमारी मानसिक्ता पर निर्भर हैं हमारी मानसिक्ता कैसी है